Welcome to HM Classes. HM Classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम देखने जा रहे हैं Ph.D. Admission notifications, fellowship rupees 25,000 to 28,000 per month. First 2 year में 25,000 मिलेंगे और लास्ट ईयर थर्ड ईयर में 28,000 पर मंथ मिलने जा रहे हैं। अगर आप UGC NET, SLET, joint CSIR, UGC NET, GATE या M.Phil पास हैं तो आपको Entrance Test से Exempted किया गया है। चलिए हम पूरी जानकारी लेंगे, हम आगे बढ़ें। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए फॉर ऑल नोटिफिकेशंस। हमारा ये channel NTA NET paper first, commerce, management और COMPETITION CLASSES फ्री ले रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हम पूरी डिटेल देख लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया था पहले कि अगर आप एडमिशन इस Ph.D. में ले रहे हैं इसमें और तो आपको फेलोशिप अमाउंट मिलने जा रही है। तो इसमें आप देख पाएंगे 7.3 for Ph.D. students, UGC NET GATE qualified Ph.D. student of SMVDU eligible for registering on full time basis shall be eligible for an assistantship of 25,000 per month for the first 2 year and 28,000 per month for the next 1 year, along with the contingency of rupees 12,000 per year for the initial 2 year and a total rupees 25,000 for the third year, or till the time he she submit the Ph.D. thesis. इसमें साफ लिखा हुआ है कि फर्स्ट 2 ईयर में 25,000 रुपीज़ मिलेंगे और थर्ड ईयर में 28,000 मिलेंगे। उसके अलावा पर ईयर आपको 12,000 रुपये कंटीजेंसी फ़ीस के रूप में मिलेंगे और टोटल 25,000 इसके अलग से आपको कंटीजेंसी फ़ीस के रूप में मिलने जा रहे हैं। ये असिस्टेंटशिप भी एक तरह से फेलोशिप की तरह ही है, बस इसमें आपको यूनिवर्सिटी की कुछ क्लासेस लेनी पड़ती है, वहाँ पे थोड़ा सा पढ़ाना पड़ता है, जिससे आपको अनुभव भी हो जाता है पढ़ाने का, साथ में Ph.D. भी हो जाती है। चलिए इसमें और कवर करते हैं, मेन मेन चीज़ें हम कवर करेंगे और इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो मैं आपको बता दूंगा कि आप कैसे ये पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छी तरह से रीड करके उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें selection of criteria for Ph.D. देख लेते हैं। इसमें साफ लिखा हुआ है कि आप बी पॉइंट डायरेक्ट पढ़ सकते हैं या ए पढ़, पढ़ लीजिए पहले। The short listing of application for the purpose of admission test oblique interview shall be done by the concerned school research committee. यही है कि जो जिस सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा उसकी कमेटी ही ये डिसाइड करेगी। Admission Test उनका होगा जो पोस्ट ग्रेजुएट हैं और जो Entrance Test देंगे उनका उसके बाद इंटरव्यू होगा। पर जो इसमें लिखा हुआ है सेकंड पॉइंट बी में, PhD student shall be required to go through an entrance test conducted by the CRC of the school. Candidate who have qualified UGC NET including JRF, UGC Csir Net including JRF, Select GATE Teacher Fellowship holder or have passed M.Phil program may be exempted from the appearing for the written test. इसमें साफ लिखा हुआ है कि जो ये एग्ज़ाम्स क्लियर कर चुके हैं नेट सेलेक्ट वाले और जो Csir और M.Phil Gate वाले, तो उनको Exempted किया गया है Entrance Test से। और जिनका Entrance Test होगा उनको 50% मार्क्स चाहिए होते हैं क्लियर करने के लिए। उसके बाद इंटरव्यू होगा और उसके बाद इसमें एडमिशन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम देख लेते हैं, इसमें सब्जेक्ट देख लेते हैं और लास्ट डेट देखते हैं, और फिर हम आपको इसके कहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं पूरे पीडीएफ को, जैसे आप अच्छी तरह से पढ़ सकें इसको अप्लाई करने से पहले। इसमें लास्ट डेट 10 जुलाई है, मैं एक बार आपको वो भी कंफर्म करवा देता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं last date for the online registration second number point में Ph.D प्रोग्राम 10 जुलाई, 10 जुलाई तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी काफ़ी समय पड़ा हुआ है, उससे पहले आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। उसके बाद मैं आपको इसमें सब्जेक्ट बता देता हूँ कि कौन से सब्जेक्ट्स में ये Ph.D admission हो रही है अभी। ये सब्जेक्ट्स हैं जिनमें Ph.D admission ओपन है। Computer science and engineering, electronic and communication engineering, mechanical engineering, physics, biotechnology obliques chemistry, business, energy management, mathematics, economics और फिलोसफी। इन सब्जेक्ट्स में Ph.D program, Ph.D admission open है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं आपको इसकी मेन वेबसाइट पर लेके चलता हूँ और आपको बता देता हूँ कि आप इसमें कैसे ये पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो, अ, Ph.D notification वो आया है श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी से, एक स्टेट यूनिवर्सिटी है। और यहाँ पर जैसे ही आप नीचे आएंगे तो admission from admission notice 2021-22 पे आप क्लिक कीजिए तो यहाँ पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पर आपको इस साइड में इस सेक्शन पे दिख जाएगा Ph.D 10 जुलाई 2021। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एडमिशन सेक्शन में पहुँच जाएंगे। इस सेक्शन में जाके एडमिशन फर्स्ट वाले पॉइंट पे क्लिक कीजिए तो आपका ये पूरा Admission का जो पीडीएफ है वो डाउनलोड हो जाएगा। आप इसको अच्छी तरह से रीड कीजिए और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Keep watching our channel. Thank you for watching our channel.